हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम दहेज प्रतिषेध अधिनियम से संबंधित प्रश्न को देखेंगे। उसको यह जो वीडियो है यह उत्तर प्रदेश PCSJ की मेंस के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है और यह जो एक्ट है यह जीएस वाले सेक्शन में पूछा जाएगा, जीएस वाले पेपर में। और इसके पहले इस एक्ट से संबंधित हमने कई प्रश्नों को सॉल्व किया है और यह नेक्स्ट वीडियो है जिसमें आप जो है देखेंगे कि अपराध में जो है, जो कि दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अंतर्गत कोई अपराध किया जाता है तो उन अपराधों का जो संज्ञान है वह किसके परिवाद पर लिया जाएगा और किस न्यायालय के द्वारा ऐसे अपराधों का संज्ञान लिया जाएगा और इस अपराध की जो प्रकृति है वह किस प्रकार की होगी, अर्थात यह संज्ञेय होगा या असंज्ञेय होगा, जमानती गैर जमानती होगा या समनी या समनी होगा। तो इसके संदर्भ में जो प्रश्न है उसी का उत्तर हम इसमें देखेंगे और इस पर डिस्कस करेंगे और यहाँ पे हम धारा सात और धारा आठ के प्रावधानों को देखेंगे। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए देखते हैं कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा कि न्यायालय जो है, प्रश्न यह है कि न्यायालय अपराधों का संज्ञान किसके परिवाद पर लेगा और इस अधिनियम के अधीन जो अपराध होते हैं उसकी प्रकृति किस प्रकार की होगी। तो ये जो है धारा सात के अनुसार दंड प्रक्रिया संहिता में किसी बात के होते हुए भी कोई महानगर मजिस्ट्रेट और प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट, अर्थात ये दो प्रकार के जो मजिस्ट्रेट हैं, एक महानगर मजिस्ट्रेट और दूसरा है प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट, तो इनके न्यायालय से निम्न श्रेणी का न्यायालय इस अधिनियम के अधीन किसी अपराध का विचारण नहीं करेगा। तो इसका तात्पर्य यह है कि धारा सात के अंतर्गत यह बताया गया है कि इस अधिनियम के अधीन अगर कोई अपराध किया जाता है तो उसका जो विचारण होगा या उसका संज्ञान होगा वह केवल महानगर मजिस्ट्रेट या प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट के न्यायालय ही ले सकते हैं। इनसे निम्न श्रेणी का अगर कोई न्यायालय है तो वह इसका जो है विचारण नहीं कर सकता है। तो ये बात तो हो गई कि विचारण कौन करेगा। दूसरा है कि यह जो विचारण होगा किसके परिवाद पर किया जाएगा। तो इसके संदर्भ में भी प्रावधान जो है वह धारा सात के अंतर्गत ही दिया गया है और इसके अनुसार कोई न्यायालय इस अधिनियम के अधीन किसी अपराध का जो संज्ञान है वह निम्नलिखित के परिवाद पर ही करेगा, अन्यथा नहीं करेगा। तो ये कौन व्यक्ति हैं जिनके परिवाद पर ऐसे अपराध का जो है विचारण न्यायालय के द्वारा किया जाएगा। तो न्यायालय जो है स्वयं अपनी जानकारी के आधार पर भी मामले का विचारण कर सकता है। पुलिस रिपोर्ट पर अगर मामला वहाँ पे उसके संज्ञान में आता है तो भी उसका जो है वह संज्ञान ले सकता है और पीड़ित व्यक्ति के परिवार पर भी वह संज्ञान ले सकता है। पीड़ित व्यक्ति के माता-पिता या अन्य नातेदार के द्वारा अगर परिवाद किया जाता है तो वहाँ पर भी वह उसका संज्ञान ले सकता है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण है कि मान्यता प्राप्त अगर कोई कल्याण संस्थाएँ हैं और संगठन हैं तो इनके द्वारा भी अगर परिवाद किया जाता है तो ऐसी स्थिति में जो ऐसा जो मजिस्ट्रेट सक्षम है वह इस मामले का या दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अधीन अगर किया किसी अपराध का जो है वह संज्ञान ले सकता है और उसका विचारण कर सकता है।
और उपधारा एक के सी के अंतर्गत यह प्रावधान है कि महानगर मजिस्ट्रेट या प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट इस अधिनियम के अधीन किसी अपराध के लिए दोषसिद्ध ठहराए गए किसी व्यक्ति के विरुद्ध इस अधिनियम के द्वारा प्राधिकृत कोई दंडादेश पारित कर सकेगा। तो इसका तात्पर्य यह है कि जो इस अधिनियम के अधीन विचारण करने के लिए या अपराध का संज्ञान लेने के लिए सक्षम मजिस्ट्रेट हैं, वो मजिस्ट्रेट हैं महानगर मजिस्ट्रेट और प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट। तो ये जो है इसका जो विचारण कर सकते हैं इस अधिनियम के अधीन किए गए अपराध का, उसके साथ साथ विधि के द्वारा प्राधिकृत जो है कोई भी दंडादेश भी पारित कर सकते हैं। तो धारा सात के खंड दो को देखते हैं। इसमें यह प्रावधान है कि इस अधिनियम पर दंड प्रक्रिया संहिता अर्थात सीआरपीसी का अध्याय छः जो छत्तीस जो है, जिसमें संज्ञान के लिए परिसीमा काल के बारे में प्रावधान किया गया है। तो यह जो परिसीमा काल का जो प्रावधान है वह इस अधिनियम के अधीन दंडनीय अपराधों को लागू नहीं होगा। तो धारा अर्थात अगर इस अधिनियम के अधीन कोई अपराध किया जाता है तो उसे उसका जो संज्ञान है वह न्यायालय के द्वारा कभी भी लिया जा सकता है। तीसरा खंड है कि अपराध से व्यथित व्यक्ति का कोई कथन उसे इस अधिनियम के अधीन अभियोजन का भागी नहीं बना देगा। इसका तात्पर्य है कि अगर अपराध से जो कोई पीड़ित व्यक्ति है और वह अभियोजन के दौरान कोई कथन करता है तो ऐसे कथन किए जाने के कारण ही वह जो है अभियुक्त नहीं बन जाएगा या उसके ऊपर जो है कोई अभियोजन नहीं चलाया जाएगा। तो ये तो हो गई धारा सात के जो प्रावधान है कि अपराध का संज्ञान कब लिया जाएगा, किसके द्वारा लिया जाएगा और किसके परिवाद पर लिया जाएगा। इसी तो धारा आठ के अनुसार दंड प्रक्रिया संहिता के इस अधिनियम के अधीन अपराधों को वैसे ही लागू होगी मानो अन्वेषण के प्रयोजनों के लिए और दंड प्रक्रिया संहिता की धारा बयालीस में निर्दिष्ट प्रयोजनों के लिए और वारंट के बिना गिरफ्तारी के प्रयोजनों के लिए। तो ये तीन प्रयोजन हैं। ऐसे मामलों में जो सीआरपीसी के प्रोविजन इस प्रकार से लागू होंगे कि जैसे वे संज्ञेय अपराध हों, अर्थात जब अन्वेषण किया जा रहा होगा या धारा बयालीस के अधीन अगर कोई कार्य किया जा रहा है या वारंट के बिना गिरफ्तारी की जा रही है तो उस स्थिति में उसी प्रक्रिया का अनुसरण किया जाएगा जैसे कि सीआरपीसी के अंतर्गत संज्ञेय अपराधों के मामले में जो है इन्वेस्टिगेशन या इसकी जो प्रक्रिया है वह अपनाई जाती है। तो यह जो प्रावधान है वो धारा आठ के अंतर्गत दिया गया है। और धारा आठ के अंतर्गत यह भी बताया गया है कि इस अधिनियम के अधीन जो प्रत्येक अपराध होगा वह गैर जमानती और असमनीय अर्थात non bailable and non compoundable होगा। धारा आठ ए के अनुसार धारा तीन के अधीन दहेज लेने और धारा चार के अधीन दहेज मांगने के लिए आरोपित किए जाने वाले व्यक्ति पर ही यह साबित करने का भार होगा कि उसने कोई अपराध नहीं किया है। तो इसका तात्पर्य यह है कि जो अभियुक्त व्यक्ति है उसे ही यह साबित करना होगा कि उसने जो है दहेज की मांग नहीं की है या दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अधीन कोई अपराध नहीं किया गया है। और सामान्य मामलों में क्या होता है कि जो अभियुक्त व्यक्ति है तो उसके दोष को साबित करने का जो भार होता है वह अभियोजन पर होता है। लेकिन यहाँ पर धारा आठ ए के अंतर्गत यह स्पष्ट किया गया है कि जो सबूत का भार होगा कि अभियुक्त व्यक्ति ने कोई अपराध नहीं किया है, वह स्वयं अभियुक्त पर ही होगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से इस जो प्रश्न है इसका प्रॉपर आंसर हमने इस वीडियो में देखा है और डिस्कस किया है और को उम्मीद है कि यह जो वीडियो है आपकी तैयारी के लिए सहायक साबित होगा। और इसी प्रकार के और भी वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।